Hey guys, welcome back to the channel super idea. Super ideas में आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। तो दोस्तों, उत्तर प्रदेश की तरफ से नई guidelines जारी की गई हैं 6 जनवरी से जो लागू होंगी। तो क्या है Update, कैसे उत्तराखंड यूपी में बात की गई है कि कैसे कोविड को कंट्रोल किया जाएगा और क्या-क्या नई guidelines है जो लागू होंगी, वीकेंड कर्फ्यू या फिर night curfew से काम चलेगा या फिर School Colleges बंद के अलावा और भी कोई पाबंदियां होंगी। आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। इससे पहले अगर आप लोग इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड की जाती है उसकी नोटिफिकेशन आप लोग को मिल सके। साथ ही बाकी और स्टेट्स की भी guidelines धीरे-धीरे करके आ रही है, लगभग सभी की आ चुकी है, तो आप चैनल पर विजिट करके देख सकते हैं अगर आप किसी स्टेट की guidelines के बारे में जानना चाहते हैं। तो प्रदेश में लगातार बढ़ते कोरोना केसेस को देखते हुए योगी सरकार ने कई कदम उठाए हैं। एक उच्च स्तरीय टीम 9 बनाई जिसमें कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कुछ निर्देश दिए हैं जिनकी पालना कोरोना को काबू करने के लिए बेहद जरूरी है। तो निर्देशों में साफ किया गया है कि कक्षा 10वीं तक के सभी शासकीय व निजी विद्यालयों में मकर संक्रांति तक अवकाश घोषित रहेगा, यानी कि 14 जनवरी तक सभी स्कूलों को, 10वीं क्लास तक के स्कूलों को बंद कर दिया गया है। और इस अवधि में क्या होगा, टीकाकरण जो है बच्चों का वो जारी रहेगा 15 से 18 साल तक के बच्चों का। मुख्यमंत्री के निर्देश के अनुसार आस्था के अप्रतिम प्रतीक प्रयागराज माघ मेला में आने वाले श्रद्धालुओं के लिए 48 घंटे पूर्व की कोविड आरटीपीसीआर नेगेटिव रिपोर्ट अनिवार्य होगी अगर आप प्रयागराज माघ मेला में आ रहे हैं तो। साथ ही कल्पवासियों सहित सभी श्रद्धालुओं की सुविधाओं का पूरा ध्यान भी रखा जाएगा। तो अगर आप माघ मेला जा रहे हैं तो उसके लिए 48 घंटे की कोविड रिपोर्ट अनिवार्य जरूरी है। इसमें ऐसा कुछ नहीं दिया गया है कि अगर आपने वैक्सीन लगवाई है तो आप रिपोर्ट ना लेकर आए, तो श्रद्धालुओं के लिए यहाँ पर रिपोर्ट को मैंडेटरी रखा गया है। प्रदेश में कोरोना के नए मामलों में लगातार बढ़, बढ़ा जो बढ़ोतरी देखी जा रही है। पिछले 24 घंटों में एक लाख छियासठ हजार तैंतीस सैंपल की जांच हुई, जिसमें से नौ सौ बानवे नए संक्रमितों की पुष्टि हुई है, जिसमें से 77 लोग ठीक होकर घर पहुंचे हैं। और एक्टिव केसेस की बात करें प्रदेश में तो कुल अभी 3173 हैं। तो कोरोना प्रोटोकॉल का हर हाल में अनुपालन जरूरी है, घबराने परेशान होने की जरूरत नहीं है, सतर्कता और सावधानी की जरूरत है। लोगों को मास्क लगाना है, टीका लगाना है, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना है और बचाव ही इसका सर्वोत्तम प्राथमिक उपाय है। तो राज्य सरकार हर एक प्रदेशवासी के जीवन और जीविका की सुरक्षा के लिए संकल्पित है। कोविड की बदलती परिस्थितियों को देखते हुए राज्य स्तर पर गठित स्वास्थ्य विशेषज्ञ सलाहकार पैनल से परामर्श के आधार पर व्यापक जनहित में सभी जरूरी कदम उठाए जाएंगे। लोगों में अनावश्यक पैनिक न हो उसके लिए सही, सटीक और समुचित जानकारी दी जाएगी। और विशेषज्ञों का यह भी कहना है कि यह वेरिएंट पूर्व के वेरिएंट्स की तुलना में बहुत कम नुकसानदायक है, तो वैक्सीन कवर ले चुके स्वस्थ सामान्य व्यक्ति के लिए यह बड़ा खतरा नहीं है।
कक्षा दसवीं तक के सभी शासकीय व निजी विद्यालयों में मकर संक्रांति पर अवकाश घोषित किया जाएगा। इस अवधि में उन्हें टीकाकरण जारी रखा जाएगा। यद्यपि वर्तमान में जो एक्टिव केसेस हैं वो 1000 से अधिक है, मतलब लगभग थोड़े से ही, तो ए बी के लिए gym, spa, banquet hall, cinema hall, restaurant सभी सार्वजनिक जो स्थल हैं वहां पर 50% क्षमता के साथ ही संचालित किए जाएंगे। शादी समारोह की बात करें या फिर कोई अन्य आयोजन हो तो अगर आप इंडोर कर रहे हैं यानी कि बंद जगह पर कर रहे हैं तो 100 से अधिक लोग पार्टिसिपेट नहीं कर सकते हैं। लेकिन अगर आप खुले ग्राउंड पर कर रहे हैं, आउटडोर कर रहे हैं, तो वहां पर 50% से अधिक लोगों की उपस्थिति की अनुमति नहीं दी जाएगी। मास्क और सैनिटाइजर दोनों अनिवार्य रहेंगे। night curfew जो लागू रहेगा रात के 10 बजे से सुबह 6 बजे तक रहेगा और ये व्यवस्था जो है 6 जनवरी से ये सभी की सभी guidelines लागू कर दी जाएंगी। प्रदेश के सभी शासकीय, अर्धशासकीय, निजी ट्रस्ट आदि संस्थाओं और कंपनियों, ऐतिहासिक स्मारक, कार्यालयों, धार्मिक स्थलों, होटल, रेस्टोरेंट, औद्योगिक इकाइयों में भी तत्काल प्रभाव से कोविड हेल्प डेस्क क्रियाशील करा दिया जाएगा। जरूरत के अनुसार डे केयर सेंटर भी स्थापित होंगे। बिना स्क्रीनिंग और सैनिटाइजेशन के किसी को भी परिसर में प्रवेश ना दिया जाए, इस बात का ध्यान रखा जाएगा। कोविड वेरिएंट की पहचान के लिए कराई गई जीनोम सीक्वेंसिंग में 23 लोगों में omicron की पुष्टि हुई है अभी तक। तो इन सभी के संपर्क में आए लोगों को ट्रेसिंग किया जाएगा, ट्रेस किया जाएगा और उनकी भी टेस्टिंग की जाएगी। सभी के स्वास्थ्य की सतत निगरानी जो है वो रखी जाएगी। तो टीके की जो डोज है वो 15 से 18 वर्ष के लिए 3 जनवरी से शुरू हो चुकी है और अभी तक साढ़े तीन लाख से अधिक किशोरों को टीकाकरण हो चुका है। तो सभी वैक्सीनेशन को और तेज किया जा सके इस संबंध में भी जरूरी प्रयास जो है वो जारी किए जाएंगे उत्तर प्रदेश सरकार की तरफ से। निगरानी समिति और इंटीग्रेटेड कोविड कमांड सेंटर को पूरी तरीके से सक्रिय किया जाएगा। गांव के प्रधान, गांव में प्रधानों के नेतृत्व में और शहरी वार्डों में पार्षदों के नेतृत्व में निगरानी समितियां क्रियाशील रहेंगी। घर घर संपर्क कर बिना टीकाकरण वाले लोगों को चिन्हित किया जाएगा, उनकी सूची प्रशासन को दी जाएगी और जरूरत के मुताबिक लोगों को मेडिसिन किट भी उपलब्ध कराई जाएगी। कोविड के उपचार में उपयोगी जीवन रक्षक दवाओं की उपलब्धता को सुनिश्चित कर लिया जाएगा और टेस्टिंग के महत्व को देखते हुए हर दिन न्यूनतम 3 से 4 लाख लोग टेस्ट किए जाएंगे। निजी प्रयोगशालाओं को कोविड टेस्टिंग के लिए अधिकृत करने से पूर्व उनके पिछले रिकॉर्ड देखे जाएंगे। क्वालिटी टेस्टिंग अनिवार्य होगी और हर जिले के नोडल अधिकारी अपने संबंधित जिलों से संवाद करके इस स्थिति पर भी नजर बनाए रखेंगे। इसके अलावा कोविड से निपटने के लिए जनपदों में स्थापित इंटीग्रेटेड कोविड कमांड एवं कंट्रोल सेंटर को 24 घंटे सातों दिन एक्टिव रखा जाएगा। पूर्व की भांति नियमित बैठक आयोजित की जाएंगी। आईसीसीसी में विशेषज्ञ चिकित्सकों का पैनल मौजूद रहेगा। लोगों को टेली कंसल्टेशन की सुविधा दी जाएगी। आईसीसीसी हेल्पलाइन नंबर जो है वो सार्वजनिक कर इसका व्यापक प्रचार प्रसार किया जाएगा। लोग किसी भी जरूरत पर तत्काल यहाँ पर संपर्क कर सकेंगे और एम्बुलेंस भी 24 घंटे सातों दिन एक्टिव मोड में रहेंगी।
पब्लिक एड्रेस सिस्टम का बेहतर उपयोग किया जाएगा और सीएम हेल्पलाइन से भी लोगों को संवाद किया जाएगा। आस्था के प्रत्यम प्रतीक प्रयागराज मेला में 48 घंटे पूर्व की कोविड नेगेटिव रिपोर्ट अनिवार्यता रखी जाएगी, तो ये ज़रूरी है। तो ये थी दोस्तों कुछ यूपी की guidelines और कैसे यूपी ने प्लान बनाया है कोविड से निपटने के लिए, वो कुछ बातें। तो इसी तरीके से हर स्टेट की guidelines और देश प्रदेश से जुड़ी हर खबर पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। साथ ही आप हमें फॉलो कर सकते हैं सोशल मीडिया पर, Facebook, Twitter, Telegram, Instagram, link नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। Thank you so much, bye bye, take care. Video को लाइक करें, शेयर करें।